स्वागत है एक बार फिर से R S study government jobs में। दोस्तों, जॉब्स और रेलवे से संबंधित वीडियो मैं अपने यूट्यूब चैनल पर लाते रहता हूं। तो दोस्तों, जॉब्स और रेलवे से संबंधित वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब कर ले ताकि रेलवे से संबंधित हर प्रकार का नोटिफिकेशन आपको समय टू समय मिलता रहे। तो दोस्तों, आज के इस नए वीडियो में रेलवे से संबंधित LDC और जीडीसी ये दोनों एग्जाम के लिए दोस्तों, जिस जैसे में ALP technician, JE, blacksmith या फिर वेल्डर, किसी भी एग्जाम में दोस्तों पूछा गया राजभाषा हिंदी से संबंधित ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन लाया हूं, जो कि तो दोस्तों रेलवे के किसी भी डिपार्टमेंटल एग्जाम में राजभाषा हिंदी पूछा ही जाता है, जो कि दोस्तों आपको यहाँ पर 10 नंबर का रहता है। तो चलिए दोस्तों, उसकी तैयारी के लिए यहाँ पर हम कुछ ऑब्जेक्टिव प्रश्न हैं जो हम अभी देखेंगे। तो आज के इस वीडियो में हम देखेंगे राजभाषा हिंदी से संबंधित वस्तुनिष्ठ प्रश्न। तो हमारा पहला प्रश्न है दोस्तों, राजभाषा अधिनियम कब लागू हुआ? ऑप्शन ए उन्नीस सौ सड़सठ, ऑप्शन बी उन्नीस सौ तिरसठ, ऑप्शन सी उन्नीस सौ छिहत्तर, ऑप्शन डी उन्नीस सौ पचपन। तो इसका सही आंसर है दोस्तों उन्नीस सौ तिरसठ, ऑप्शन बी। उसके बाद दोस्तों दूसरा नंबर क्वेश्चन है, राजभाषा नियम कब बनाया गया? तो राजभाषा नियम दोस्तों ऑप्शन ए दिया गया है यहाँ पर उन्नीस सौ तिरसठ, ऑप्शन बी उन्नीस सौ पचपन, ऑप्शन सी उन्नीस सौ छिहत्तर, ऑप्शन डी उन्नीस सौ सड़सठ। तो दोस्तों यहाँ पर सही आंसर है ऑप्शन सी उन्नीस सौ छिहत्तर। हमारा तीसरा प्रश्न है दोस्तों, भारत संघ की राजभाषा देवनागरी लिपि हिंदी किस अनुच्छेद के अंतर्गत आती है? तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन ए अनुच्छेद 343 के एक, ऑप्शन बी अनुच्छेद 343 के बी सॉरी दो, ऑप्शन सी अनुच्छेद 344 के एक, ऑप्शन डी अनुच्छेद 344 के दो। तो यहाँ पर दोस्तों आपका सही आंसर हो गया अनुच्छेद 343 के एक। चौथा प्रश्न है दोस्तों, संविधान लागू होने से 15 वर्ष तक किस भाषा को सरकारी कार्यों में पूर्ववत चलती रहेगी? यानी कि दोस्तों यहाँ पर ध्यान दीजिए, संविधान लागू होने से पहले, संविधान कब लागू हुआ? 26 जनवरी 1950 को दोस्तों लागू हुआ। उसके बाद दोस्तों 15 वर्ष तक कहता है, तो 1950 से 15 वर्ष कितना हो गया? 1965 तक हो गया दोस्तों। तो इन 15 वर्ष के बीच में जो है दोस्तों सरकारी कार्य में जो भाषा चलता था वो है दोस्तों यहाँ पर अंग्रेजी। के बाद हमारा पांचवा प्रश्न है, किस अनुच्छेद के तहत राजभाषा आयोग का गठन हुआ? तो आप यहाँ पर पहला ऑप्शन है अनुच्छेद 344 के एक, ऑप्शन बी अनुच्छेद 342 के एक, ऑप्शन सी अनुच्छेद 343 के एक, ऑप्शन डी अनुच्छेद 345 के एक। तो यहाँ पर दोस्तों हमारा सही जवाब है अनुच्छेद 344 के एक।
हमारा छठा प्रश्न है, राजभाषा आयोग का गठन कब किया गया? तो दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन ए सात जून उन्नीस सौ चौवन, ऑप्शन बी सात जून उन्नीस सौ पचपन, ऑप्शन सी सात जून उन्नीस सौ छप्पन, ऑप्शन डी सात जून उन्नीस सौ सत्तावन। तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन बी सात जून उन्नीस सौ पचपन को जो है राजभाषा आयोग का गठन किया गया था। हमारा सातवां प्रश्न है दोस्तों, राजभाषा आयोग का गठन किसके अध्यक्षता में हुआ? तो यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन है बाल गंगाधर तिलक, दूसरा ऑप्शन है बाल गंगाधर खेर, तीसरा ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू और चौथा ऑप्शन है दोस्तों लाल बहादुर शास्त्री। तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी बाल गंगाधर खेर की अध्यक्षता में राजभाषा आयोग का गठन किया गया था। हमारा आठवां प्रश्न है दोस्तों, उच्चतम न्यायालय की भाषा अंततः क्या होगी? यानी कि दोस्तों सबसे आखिरी भाषा जो है उच्चतम न्यायालय का क्या होने वाला है? तो पहला ऑप्शन है हिंदी, दूसरा ऑप्शन है उर्दू, तीसरा ऑप्शन है अंग्रेजी और चौथा ऑप्शन है दोस्तों संस्कृत, जो कि इसका सही आंसर है दोस्तों हिंदी। उच्चतम न्यायालय के अंततः भाषा जो है हिंदी होगी। हमारा नौवां प्रश्न है दोस्तों, राजभाषा हिंदी के विकास का संबंध संविधान के किस अनुच्छेद से है? तो यहाँ पर ऑप्शन ए है अनुच्छेद 343, ऑप्शन बी अनुच्छेद 344, ऑप्शन सी अनुच्छेद 345 और ऑप्शन डी अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन। तो यहाँ पर दोस्तों सही जवाब जो हो जाएगा आपका अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन जो है राजभाषा हिंदी के विकास के संबंध से है। हमारा दसवां प्रश्न है, हिंदी के विकास एवं प्रसार के लिए विशेष कदम जो है किस अनुच्छेद में उठाया गया है? ऑप्शन अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन, अनुच्छेद तीन सौ बावन, अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस, अनुच्छेद तीन सौ चौवालीस। तो हमारा सही जवाब है इसका अनुच्छेद तीन सौ इक्यावन में जो है हिंदी का प्रचार प्रसार जो है सॉरी विकास एवं प्रसार का जो है विशेष कदम उठाया गया था। ग्यारहवां प्रश्न है, राजभाषा अधिनियम में कितने धाराएं हैं? तो ऑप्शन ए आठ, ऑप्शन बी नौ, ऑप्शन डी दस, ऑप्शन डी ग्यारह। तो यहाँ पर आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी, राजभाषा अधिनियम में टोटल नौ धाराएं हैं। बारहवां प्रश्न है, राजभाषा अधिनियम कब पारित किया गया था? ऑप्शन ए दस पाँच उन्नीस सौ तिरसठ, ऑप्शन बी दस पाँच उन्नीस सौ सड़सठ, ऑप्शन सी दस पाँच उन्नीस सौ पैंसठ, ऑप्शन डी दस पाँच उन्नीस सौ बासठ। तो इसका सही जवाब है दोस्तों दस पाँच उन्नीस सौ तिरसठ को राजभाषा अधिनियम जो है पारित किया गया था। हमारा ऑप्शन एक सही जवाब है।
हमारा तेरहवां प्रश्न है, राजभाषा अधिनियम कब लागू किया गया? पिछला प्रश्न था दोस्तों कब पारित किया गया, तो उसका आंसर बना था दस पाँच तिरसठ में। और दोस्तों यहाँ पर क्या है, लागू कब किया गया? तो पहला ऑप्शन है 26 जनवरी उन्नीस सौ छियासठ, दूसरा ऑप्शन है 26 जनवरी उन्नीस सौ तिरसठ, तीसरा ऑप्शन है 26 जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ और चौथा ऑप्शन है 26 जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ। तो हमारा दोस्तों इसका सही जवाब है 26 जनवरी उन्नीस सौ पैंसठ, ऑप्शन नंबर सी। चौथा प्रश्न, राजभाषा अधिनियम में कौन सी धारा सबसे महत्वपूर्ण है? ऑप्शन ए धारा वो एक, ऑप्शन बी धारा दो, ऑप्शन सी धारा तीन, ऑप्शन डी धारा तीन के तीन। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी, धारा तीन के तीन जो है वो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। पंद्रहवा प्रश्न, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में कितने भाषाओं को मान्यता दिया गया है? तो ऑप्शन ए अठारह, ऑप्शन बी बाईस, सॉरी ऑप्शन बी बीस, ऑप्शन सी बाईस, ऑप्शन डी चौबीस। तो यहाँ पर दोस्तों आठवीं अनुसूची में टोटल जो है बाईस भाषाएं को मान्यता दिया गया है। इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी। यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, ये सोलहवां प्रश्न है लेकिन पंद्रहवां लिखा गया है दोस्तों। यहाँ पर क्या दिया गया है कि इक्कीसवां संविधान संशोधन में कौन सी भाषा जोड़ी गई थी? Option A Sindhi, option B Telugu, option C Bodo, option D Konkani. तो इसका सही जवाब जो है ऑप्शन ए सिंधी भाषा को इक्कीसवां संविधान संशोधन में जोड़ा गया था। सोलह नंबर प्रश्न, इकहत्तरवां संविधान संशोधन कौन सी भाषा जोड़ी गई थी? इकहत्तरवां जो संविधान संशोधन हुआ था इसमें कौन कौन सी भाषा जोड़ी गई थी? तो पहला ऑप्शन है कोंकणी, दूसरा मणिपुरी, तीसरा नेपाली, चौथा सभी। तो दोस्तों इकहत्तरवां संविधान संशोधन में जो है ये तीनों भाषा जोड़ा गया था, कोंकणी, मणिपुरी, नेपाली, ये तीनों भाषा जोड़ा गया था। सत्रहवां प्रश्न, बिरानवा संविधान संशोधन में कितने भाषाओं को जोड़ा गया था? ऑप्शन ए दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी चार, ऑप्शन डी एक। तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन सी, चार भाषा को जोड़ा गया था, जिसमें कौन कौन सा भाषा था? डोंगरी था, डोंगरी, बोडो, संथाली और मैथिली दोस्तों जो है भाषा था। इसमें चार भाषा जोड़ा गया था बिरानवा संविधान संशोधन में। उसके बाद अठारहवां प्रश्न, इक्कीसवां संविधान संशोधन कब हुआ? पहला ऑप्शन है 1965, दूसरा 1966, तीसरा उन्नीस सौ सड़सठ और चौथा उन्नीस सौ तो इसका सही जवाब है दोस्तों उन्नीस सौ सड़सठ में जो है इक्कीसवां संविधान संशोधन किया गया था। इसका मतलब इसका सही जवाब ऑप्शन सी। उन्नीसवां प्रश्न, इकहत्तरवां संविधान संशोधन कब हुआ? Option A 1990, option B उन्नीस सौ बिरानवे, ऑप्शन सी उन्नीस सौ चौरानवे, ऑप्शन डी उन्नीस सौ तिरानवे। तो इसका सही जवाब है दोस्तों ऑप्शन बी उन्नीस सौ बिरानवे में जो है इकहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ और उन्नीस सौ सड़सठ में इक्कीसवां। बीसवां प्रश्न है, तिरानवा संविधान संशोधन कब हुआ? पहला ऑप्शन है 2001 में, दूसरा 2003 में, तीसरा 2005 में, चौथा 2012 में। तो इसका सही जवाब है दोस्तों 2003 में जो है तिरानवा संविधान संशोधन हुआ था। अगर आपको यह वीडियो पसंद आया होगा तो दोस्तों रेलवे जीडीसी एलडीसी एग्जाम के लिए क्वेश्चन बैंक में मैं आपको यहाँ पर प्रोवाइड करवा दूंगा। तो उसके लिए दोस्तों अभी आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना पड़ेगा ताकि रेलवे से संबंधित किसी भी प्रकार का जानकारी आपको समय पर मिलता रहे। धन्यवाद।